तो आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर नहीं है और आप लोग अपने programming के सारे काम अपने स्मार्टफोन से ही करते हैं, जैसे कि आर्डिनो programming हो गया या फिर किसी भी डेवलपमेंट बोर्ड को आप लोगों को अगर प्रोग्राम करना है तो आप लोग अपने स्मार्टफोन से ही करते हैं। अगर बात किया जाए आर्डिनो के बारे में, इसको प्रोग्राम करने के लिए प्ले स्टोर पर बहुत सारे एप्लीकेशन अवेलेबल हैं, लेकिन अगर बात किया जाए ई एस पी बोर्ड को प्रोग्राम करने के लिए तो इसके लिए ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा कम है, लगभग ना ही है। तो ऐसे में हमारे पास स्मार्टफोन ही एक ऑप्शन बच जाता है जिससे हम लोग अपने programming के काम कर सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग सोचते हैं कि काश कि हम अपने फ़ोन से ही ई एस पी बोर्ड को प्रोग्राम कर पाते हैं। तो गाइज एक और वीडियो मैंने बनाया है जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि E S P thirty two board को आप लोग कैसे अपने स्मार्टफोन से प्रोग्राम करेंगे, लेकिन उस वीडियो में मैंने बोल कर नहीं वीडियो बनाया था। उस वीडियो में म्यूजिक है और जो भी ज़रूरी पॉइंट्स जो थे उसको मैंने वीडियो के एडिटिंग के टाइम पर लिख दिया था, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोगों को दिक्कत आ रही थी। बहुत ही ज़्यादा कम लोग इससे हेल्प लेकर समझ पा रहे थे। लेकिन आज का जो वीडियो है वो हिंदी में होने वाला है, जिसमें मैं आप लोगों की इस ESP32 से रिलेटेड सारे प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट करके इसको दूर करने की कोशिश करूंगा। तो आप लोग वीडियो को पूरा स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखना। So without further ado let's get started. तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ बोर्ड के बारे में। There are two types of board available in the market, यानी कि दो टाइप्स के बोर्ड बेसिकली अवेलेबल है मार्केट के अंदर, डेवकिट वी वन और नोड M C U thirty two S. ये है डेवकिट वी वन और ये जो है ये node M C U thirty two S है। दोनों में फर्क ये है गाइस कि node M C U thirty two S जो है उसमें आप लोगों को पिंस एक्स्ट्रा देखने के लिए मिलते हैं और वो देखने में और थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लगता है और ज़्यादा कुछ इसमें फर्क नहीं है। बाकी दोनों बोर्ड एक ही काम करेगा, दोनों में ऐसा नहीं है कि डेवकिट वी वन वाला जो काम करेगा वो नोड एम सी यू नहीं करेगा या फिर जो नोड एम सी यू करेगा वो डेवकिट वी वन नहीं करेगा, ऐसा नहीं है। आप लोग कोई सा भी बोर्ड को परचेस कर सकते हैं, दोनों ही बोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। क्योंकि आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा कि मुझे कौन से वाले बोर्ड को परचेस करना चाहिए। तो मेरा स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर यही है, आप लोग कोई वाले भी बोर्ड को परचेस कर सकते हैं, दोनों ही बोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, दोनों में ही कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ये आप लोगों की चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है और सेलर के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आप लोग किसी ऐसे सिटी में रहते हैं जहाँ ये सारे बोर्ड्स जो है ऑफलाइन बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन आप लोग किसी ऐसे सिटी में रहते हैं जहाँ आप लोगों को ऑफलाइन देखने को नहीं मिलते हैं ये सारे बोर्ड, तो आप लोगों के पास one and only option online ही बच जाता है। अब ऑनलाइन में फोटोज देखकर हम लोग किसी भी सामान को परचेस करते हैं, यानी कि अगर डेवकिट वी वन का फोटो है तो ज़रूरी नहीं है कि वही आप लोगों को डिलीवर हो। हाँ, हो सकता है कि डेवकिट वी वन का फोटो है नोड एम सी यू आ जाए, या फिर नोड एम सी यू का फोटो आप लोग देख रहे हैं तो डेवकिट वी वन भी आ सकता है। दोनों बोर्ड में ही कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बेझिझक ले सकते हैं। बोर्ड की तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब बात करता हूं मैं कि मुझे इस वाले बोर्ड को प्रोग्राम करना है, यानी कि मुझे ESP32 board को अपने स्मार्टफोन से प्रोग्राम करना है। अब प्रोग्राम करने के लिए हमें एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है आर्डिनो ड्रॉइड। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली सा अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च करना है आर्डिनो ड्रॉइड। जो सबसे पहला ऑप्शन आएगा उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अब यहाँ पर देयर इज ए कैच कि अगर आप लोगों का फोन एंड्रॉयड 13 या फिर उसके ऊपर का एंड्रॉयड वर्जन है, आप लोगों को यहाँ पर लिखेगा कि आपके फोन में ये एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करेगा। तो अगर आप भी ऐसे प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर यहाँ पर आई बटन में दे दूंगा। आप लोग कहीं से भी जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और देखने के बाद आप लोग पता लगा सकते हैं कि इस एप्लीकेशन को आप लोग कैसे डाउनलोड करेंगे एंड्रॉयड 13 या फिर 14 वाले फोन्स में। अब बैक टू द टॉपिक, तो यहाँ से हमें इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है। अब डाउनलोड हो जाएगा, इसके बाद आप लोगों को इसको ओपन करना है। फर्स्ट टाइम यूजर के लिए यहाँ पर कुछ स्टेप्स को फॉलो करने हैं। सेटअप करने के बाद ये एप्लीकेशन का इंटरफेस खुल जाएगा। आपने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपका जो बोर्ड है उस बोर्ड को सेटिंग से सेलेक्ट करना है। तो सेटिंग से सेलेक्ट करने के लिए आप लोगों को ऊपर में थ्री डॉट में जाना है। थ्री डॉट में जाने के बाद सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद बोर्ड टाइप में जाना है और बोर्ड टाइप में जाने के बाद ESP32 में जाकर आपको यहाँ पर अपने बोर्ड को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताया कि दो टाइप्स के बोर्ड अवेलेबल हैं, तो आप लोगों को अपने बोर्ड के हिसाब से ही यहाँ पर बोर्ड को सिलेक्ट करना है। अगर आपका बोर्ड डेवकिट वी वन है तो आप लोगों को do it E S P thirty two devkit V one को सिलेक्ट करना है। अगर आपका बोर्ड है node M C U thirty two S तो आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा node M C U thirty two S, आपको इसको सेलेक्ट करना है। तो मेरे केस में मेरे पास यहाँ पर डेवकिट वी वन वाला बोर्ड है तो मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो जैसा है वैसे ही छोड़ देना है, यहाँ से ओके कर देना है। अब हमने यहाँ से अपने बोर्ड को सेलेक्ट कर लिया है। अब हमें अपने ESP32 board के अंदर प्रोग्राम को अपलोड करना है। तो मैं यहाँ पर एग्जांपल ले रहा हूँ बेसिक ब्लिंक का। आप लोग चाहें तो फर्स्ट टाइम किसी और कोड को भी अपलोड कर सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप लोग अपने नए नए बोर्ड में किसी ब्लिंक कोड को ही अपलोड करें। तो आप लोग फर्स्ट टाइम किसी भी कोड को अपलोड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ ब्लिंक का प्रोग्राम को सिर्फ आप लोगों को ये दिखाने के लिए कि आप लोग कैसे अपने बोर्ड में कोड को अपलोड करेंगे। तो कोड को अपलोड करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को अपने कोड को खोलना होगा। थ्री डॉट में जाएंगे, स्केच में जाएंगे, स्केच में जाने के बाद एग्जाम्पल, बेसिक और यहाँ पर ब्लिंक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। अब हमारा जो ब्लिंक वाला कोड है वो खुल गया है। अब यहाँ पर ये जो कोड है इसमें ये लिखा हुआ है कि जो ESP32 में जो इनबिल्ट LED है, जो ब्लू कलर का LED होता है, उसको हम लोग ब्लिंक कराएंगे। इसमें मैंने किसी एक्सटर्नल LED को अटैच नहीं किया है। इस कोड को हम लोग कंपाइल करेंगे। तो कंपाइल करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा कंपाइल का, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से कंपाइलेशन स्टार्ट हो चुका है। आप लोगों में से काफी सारे लोगों को यहाँ पर भी प्रॉब्लम आती है, जैसे कि गाइस आप लोग किसी बहुत ही ज्यादा पुराने स्मार्टफोन को यूज कर रहे हैं जिसके अंदर प्रोसेसर जो है 32 बिट का है या फिर प्रोसेसर 64 बिट है लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट है, तो इस केस में भी आप लोगों को ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। वो प्रॉब्लम क्या है, आप किसी भी कोड को कंपाइल करने की कोशिश करेंगे तो आपका फोन उस कोड को कंपाइल नहीं करेगा, लिखेगा कि आपका फोन में आपके फोन का प्रोसेसर 32 बिट का है, इसको कंपाइल करने के लिए आपको 64 बिट का प्रोसेसर चाहिए। तो ऐसे केस में इसका सिंपल सा सॉल्यूशन यही है गाइस, अगर आप लोगों के फोन में भी ऐसा कुछ पॉपअप आ रहा है तो आप लोगों को सिंपली सा अपने घर के किसी दूसरे फोन में इस चीज़ को ट्राई करना है, या फिर आपके घर में कोई दूसरा फोन नहीं है तो आप लोग अपने फ्रेंड से भी आप लोग मांगकर काम चला सकते हैं।
जब तक कि आप लोग किसी नए स्मार्टफोन पर स्विच ना कर जाएं। अब यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हैं मेरा कोड जो है कंपाइल हो चुका है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस कोड को अपलोड करके दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले हमें कुछ एक्सेसरीज की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि ओटीजी और एक यूएसबी केबल, जो कि एक माइक्रो यूएसबी टाइप बी वाला केबल होना चाहिए। मैं ओटीजी को अपने फ़ोन में लगाता हूँ और उस फ़ोन से मैं यूएसबी केबल को अपने ESP32 board से कनेक्ट करता हूँ। अब कनेक्ट करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो बोर्ड है लाइट अप हो चुका है। अब चलिए मैं इस वाले प्रोग्राम को, इस कोड को अपने बोर्ड में अपलोड करता हूँ। अपलोड करने के लिए यहाँ पर एक आइकन है अपलोड का, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद थोड़ा सा हमें इसको टाइम देना है। अपलोड होने में ये टाइम लगाता है। जैसे जैसे ये अपलोड होता जाएगा यहाँ पर इसका परसेंटेज लिखता जाएगा कि कितना परसेंट आपका कोड अपलोड हो गया है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट हो जाए तो ये डन हो जाता है। तो फाइनली मैंने अपने कोड को यहाँ से अपलोड कर दिया है और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे ESP32 board का जो इनबिल्ट LED है वो ग्लो करने लगा है, यानी कि ब्लिंक करने लगा है। और कोड को अपलोड करने से रिलेटेड एक और आप लोगों के बीच मिथ है कि आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि कोड को अपलोड करने के टाइम हमें जो ESP32 board का इनेबल पिन है उसको प्रेस करके रखना है। तो गाइस अभी आप लोगों ने देखा मैंने किसी भी बटन को प्रेस करके नहीं रखा है, ये सिर्फ आप लोगों का एक मिथ है जो कि आप लोगों के बीच खुद से ही डेवलप हुआ है। तो इस मिथ को आप लोग छोड़ दीजिए, ऐसा कुछ बात नहीं है कि आप लोगों को कोड अपलोड करने के लिए ESP32 board के किसी भी बटन को प्रेस करके रखना पड़ेगा। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर गाइस वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो आप लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, या फिर आप लोग किसी भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो आप लोग मुझसे कमेंट में या फिर मेरा इंस्टाग्राम पर आकर वहां से आप लोग मुझे डीएम कर सकते हैं। मैं उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा करूँगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.